हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, DISASTER MANAGEMENT से रिलेटेड जो प्राकृतिक आपदा है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आपके exam H S S C C T mains में आने की संभावना है, उनको देखते हुए दोस्तों क्लास लेकर आए हैं। आज DISASTER MANAGEMENT से संबंधित क्वेश्चन इस क्लास में हम करेंगे। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि आपको सही समय पर सही रेगुलर क्लासेज और जॉब अपडेट मिलती रहे। तो चलिए क्वेश्चंस का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा प्रबंधन जो परियोजना है उसका प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ऑप्शन चार दोस्तों आपके सामने हैं ये, तो इन चार में से आपको राइट आंसर करना है। थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेते हैं। तो ये चार ऑप्शन आपके सामने ही, इनमें से आंसर करना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी, विपदा के तुरंत पश्चात सुरक्षा कार्यों की योजना बनाना। और दोस्तों माफ कीजिएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, विपदा से प्रभावित क्षेत्रों को सहायता प्रदान करना, यानी कि जहां पर भी डिजास्टर हुआ है उसके तुरंत प्रभाव, यानी जब वो खत्म हो जाए या कुछ धीमा पड़ जाए तो हमें तुरंत जो प्रभावित क्षेत्र हैं जहां पर आपदा आई है वहां पर सहायता प्रदान करनी चाहिए, चाहे वह मनुष्य को निकालना हो, घायल अवस्थाओं को बचाना हो या कोई भी, यानी कि जो सहायता है वो हमें जो है ना उस विपदा प्रबंधन के कार्य में प्राथमिक उद्देश्य हमारा रहेगा उस विपदा के बाद। उसके बाद अगला क्वेश्चन दूसरा है, विपदा प्रबंधन के दौरान आपदा संचालन नियमावली का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो आपदा जो संत, जो नियमावली दोस्तों संचालन नियमावली उसका उपयोग किया जाता है। आपके चार ऑप्शन हैं, तो इन चार ऑप्शन में से आपका राइट आंसर रहेगा विपदा प्रबंधन कार्यों के संचालन के लिए। तो जो एक दोस्तों संचालन नियम हैं वे किसी इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि जो विपदा प्रबंधन के जो कार्य होते हैं, यानी बचाव और राहत कार्य जो होता है उनको संचालन यानी रेगुलर संचालन के लिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में जनहित वक्ता क्या है? तो विपदा प्रबंधन में जनहित वक्ता क्या है? इसके चार ऑप्शन दोस्तों आपको ये दिखाई दे रहे हैं, ये चार ऑप्शन इसके हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा विपदा के पश्चात लोगों की आवाज़ को सुनने का अधिकार। तो ये आपका रहेगा सी ऑप्शन राइट आंसर, विपदा के पश्चात लोगों की आवाज़ को सुनने का अधिकार। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, विपदा प्रबंधन में बाढ़ क्षेत्रों में जल निकासी के लिए कौन सी विधि उपयोगी होती है? तो जो विपदा यानी प्रभावित क्षेत्र हैं, बाढ़ क्षेत्र, उनमें जो जल की निकासी करना उनके लिए कौन सी विधि उपयोगी होती है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा आपका दोस्तों, बांधों का निर्माण, बांध निर्माण इसमें रहेगा। उसके बाद पांचवें क्वेश्चन पर चलते हैं, आपदा प्रबंधन में जो विपदा प्रबंधन प्रणाली का क्या महत्व है? तो इसका महत्व दोस्तों विपदा प्रबंधन कार्यों के संचालन के लिए गाइडलाइन प्रदान करना, सी ऑप्शन राइट आंसर रहेगा आपके चार ऑप्शंस में से। विपदा प्रबंधन कार्यों के संचालन के लिए गाइडलाइन प्रदान करना, इन चार ऑप्शन में से सी राइट आंसर रहेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विपदा प्रबंधन के दौरान संकटों का निर्धारण किसे कहते हैं? तो इसके चार ऑप्शन आपको ये दिखाई दे रहे हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रहेगा ऑप्शन नंबर ए, विपदा की गंभीरता का मापदंड तय करना ही जो है ना विपदा प्रबंधन के दौरान संकटों का निर्धारण करता है। तो ए ऑप्शन राइट आंसर इसमें दोस्तों रहेगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, सातवें क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका है, विपदा प्रबंधन में पर्यावरणीय अवांछना क्या होती है? तो इसमें पर्यावरणीय अवांछना दोस्तों क्या होती है, इस क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपके ये हैं। इनमें से आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर, जो सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पर्यावरण संरक्षण की अवांछिता। पर्यावरण संरक्षण की अवांछिता इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद आठवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा संचालन योजना क्या होती है? तो इसके चार ऑप्शन आपके दोस्तों रहेंगे। इन चार ऑप्शन में से आठवें क्वेश्चन का right answer option number A, विपदा के दौरान आपदा संचालन कार्यों की योजना तैयार करना, योजना बनाना। उसके बाद अगला क्वेश्चन नौवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में संकट प्रबंधन यानी प्लानिंग जो है वो किसे कहते हैं? तो चार ऑप्शन आपके ये हैं, इनमें से आपको राइट आंसर करना है नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, विपदा से प्रभावित क्षेत्रों के लिए संकट प्रबंधन की योजना। तो विपदा से प्रभावित जो क्षेत्र है उनके लिए संकट प्रबंधन की योजना जो है वो बनाना। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में द्विमुखी निर्धारण किसे कहते हैं? तो दसवें क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपके हैं, इसका राइट आंसर रहेगा संकट के पश्चात निर्धारित प्रतिक्रियाएँ। तो संकट के पश्चात निर्धारित प्रतिक्रियाएँ राइट आंसर इसका रहेगा। ग्यारहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में आपदा संचालन जो कार्य हैं उनकी समय सीमा क्या है? तो आपके इसके चार ऑप्शन दोस्तों हैं ग्यारहवें क्वेश्चन के। दो ऑप्शन आपके ये हैं दोस्तों, दो ऑप्शन दूसरे पेज पर हैं यहाँ पे। तो इनमें से दोस्तों बारहवें ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, आपदा प्रबंधन कार्यों की अवधि ही जो रहेगा इसमें राइट आंसर। जो संचालन में कार्य का सीमा क्या रहेगी, जो उसकी अवधि यानी कि जो ऑपरेशन वगैरह है, बचाव ऑपरेशन है वो कितने घंटे चला है, चौबीस घंटे, अड़तालीस घंटे, जी जो भी सीमा रहेगी समय सीमा अवधि वो इसमें रहेगा टाइम। उसके बाद अगले बारहवें क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। तो बारहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा प्रबंधन का परियोजना साधन क्या है? तो इसके क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ये इसका राइट आंसर रहेगा बारहवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी, विपदा प्रबंधन प्रोजेक्ट के लिए उपयुक्त उपकरण।
ये सी राइट आंसर रहेगा। उसके बाद तेरहवें क्वेश्चन पर चलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में आपदा अधिकारी क्या होता है? तो आपदा अधिकारी क्या होता है विपदा प्रबंधन में? Option number D right answer रहेगा। विपदा से प्रभावित क्षेत्रों के लिए सहायता प्रदान करने वाला जो अधिकारी होता है वो ही विपदा अधिकारी इसमें होता है। अगला क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा चेतावनी सिस्टम क्या होता है? तो राइट आंसर आपका इन चार ऑप्शन में से है दोस्तों, विपदा की संभावित घटनाओं को चेतावनी देने का सिस्टम। तो देखिए थोड़ा सा क्वेश्चन की लैंग्वेज को अगर आप समझते हैं तो आपका आंसर पहचानना ईजी हो जाता है दोस्तों। जैसे चौदहवें क्वेश्चन की बात करता हूँ मैं, विपदा प्रबंधन में विपदा चेतावनी यानी आपको संकेत देना, चेतावनी देना, तो कौन देगा? घटनाओं से संबंधित जो सिस्टम होगा, जो चेतावनी देनी होगी, तो ऐसा ही तो सिस्टम चेतावनी देगा जो घटनाएँ संभावित क्षेत्र होगा। तो पहले ही वो वहाँ पे इशारा कर देगा या बता देगा कुछ हिंट दोस्तों, उसकी तरफ से चेतावनी वार्निंग वगैरह दी जाएगी कि अभी यहाँ बाढ़ आने की संभावना है, भूकंप आने की संभावना है, पत्थर पड़ने की संभावना है या लैंडस्लाइडिंग की संभावना है। तो इस तरीके का जो सिस्टम होता है वो घटना या चेतावनी देने से पहले ही जो बताता है, तो वो राइट आंसर आपका इसमें रहेगा। अगला क्वेश्चन पंद्रहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में प्रमुख जोखिम क्या होता है? तो प्रमुख जोखिम क्या होता है विपदा प्रबंधन में दोस्तों? इसके चार ऑप्शन आपके ये रहे। पंद्रहवें क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, विपदा की गंभीरता का मापदंड। उसके बाद सोलहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में अस्थायी आपातकालीन संगठन क्या होता है? तो चार ऑप्शन दोस्तों आपके ये हैं, इसका राइट आंसर रहेगा चार ऑप्शन में से ऑप्शन नंबर सी, विपदा संचालन प्रबंधन के लिए गठित होने वाला संगठन राइट आंसर इसमें रहेगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा निर्देशालय क्या होता है? तो इन चार ऑप्शन में से आपका राइट आंसर दोस्तों सत्रहवें क्वेश्चन का रहेगा ऑप्शन नंबर सी, विपदा संचालन प्रबंधन के लिए निदेशालय। अगला अठारहवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में संकट निदेशालय किसे कहते हैं? तो विपदा प्रबंधन में संकट निदेशालय कहते हैं दोस्तों हम अठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, संकट संगठनों के निर्देशक दस्तावेज, ये आपका रहेगा। उसके बाद उन्नीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में अस्थायी आपातकालीन संगठनों का उपयोग क्यों किया जाता है? तो चार ऑप्शन आपके ये हैं, इनमें से राइट आंसर दोस्तों उन्नीसवें क्वेश्चन का रहेगा ऑप्शन नंबर ए, जो आपातकालीन संगठनों का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि आपदा संचालन प्रबंधन के लिए अत्यावश्यकता के अनुसार, उसकी आवश्यकता के अनुसार कि वहाँ पर लैंडस्लाइडिंग हुई है, पत्थर खिसके हैं या एक्सीडेंट वगैरह हुई, बाढ़ आई है, इस प्रकार की जो है ना जो भी विपदा है उसके अनुसार ये किया जाता है। बीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा निर्धारण क्या है? तो बीसवें क्वेश्चन का इन चार ऑप्शन में से राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, विपदा की गंभीरता का मापदंड तय करना। उसके बाद इक्कीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा प्रबंधन की योजना क्या होती है? तो इक्कीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, विपदा प्रबंधन के लिए नीतिगत योजना बनाना या नीतिगत योजना और उनका जो है निर्माण करना। बाईसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में संकट प्रबंधन क्या होता है? तो बाईसवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों रहेगा ऑप्शन नंबर सी, जो आपकी दूसरे पेज पर यहाँ पे है दोस्तों। बाईसवें क्वेश्चन का राइट ऑप्शन सी, विपदा प्रबंधन के लिए बाधाओं के साथ संकट प्रबंधन करने का भी कार्य इसमें रहेगा। तेईसवां क्वेश्चन है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें दोस्तों, यही क्वेश्चन आपके डायरेक्ट सीधे एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे। विपदा प्रबंधन में अग्नि प्रबंधन क्या है? तो ये चार ऑप्शन आपके इस क्वेश्चन के सामने दोस्तों, इसका राइट आंसर रहेगा तेईसवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, विपदा से प्रभावित क्षेत्रों को आग से बचाने का कार्य। चौबीसवां क्वेश्चन इसके बाद है, विपदा प्रबंधन में जलवायु परिवर्तन क्या होता है? तो इसमें जलवायु परिवर्तन होता है दोस्तों, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। चौबीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर डी, विपदा प्रबंधन में जलवायु परिवर्तन की नीतिगत योजना। जलवायु परिवर्तन के संबंध में योजना रहेगी दोस्तों, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी इसमें राइट आंसर रहेगा चौबीसवें क्वेश्चन का, ना कि सी। विपदा प्रबंधन के लिए जलवायु परिवर्तन के संबंध में योजना बनाना, नीतिगत योजना नहीं, संबंध में योजना बनाना परिवर्तन के। पच्चीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में आपदा प्रबंधन योजना क्या होती है? चार ऑप्शन आपके सामने, पच्चीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, विपदा संचालन प्रबंधन के लिए नीतिगत योजनाएँ बनाना। उसके बाद छब्बीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में विपदा विश्लेषण क्या होता है? तो ये इसका एक ऑप्शन ये है दोस्तों, और यही आपका राइट आंसर है। विपदा विश्लेषण क्या होता है? विपदा से प्रभावित क्षेत्रों के लिए विपदा विश्लेषण करना। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में आपदा अधिकारी क्या करता है? तो आपदा अधिकारी दोस्तों विपदा प्रबंधन में क्या करता है? सत्ताईसवें क्वेश्चन का right answer option number A, जो विपदा का संचालन है उस प्रबंधन के लिए जिम्मेदार अधिकारी तय करता, तो ए ऑप्शन राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, विपदा प्रबंधन में विपदा प्रबंधन संगठन क्या होता है? तो राइट आंसर इन चार ऑप्शन में से आपका रहेगा अट्ठाईसवें क्वेश्चन का ए, विपदा संचालन प्रबंधन के लिए महत्वपूर्ण संगठन बनाना। उसके बाद उनतीसवें क्वेश्चन पर चलते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन है, विपदा प्रबंधन में अपारदर्शिता क्या होती है? तो उनतीसवां क्वेश्चन जो दोस्तों उसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, विपदा प्रबंधन के लिए अपारदर्शिता का मापदंड है जो उनतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर है, विपदा प्रबंधन में अपारदर्शिता होती है तो यह भी विपदा प्रबंधन के लिए अपारदर्शिता का मापदंड, यही जो है ना अपारदर्शिता इसमें रहेगी। तीसवा क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन इस वीडियो का है, विपदा प्रबंधन में विपदा प्रतिक्रिया क्या होती है? तीसवें क्वेश्चन के आपके और तीन ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, सी विपदा प्रबंधन के लिए प्रतिक्रियाओं का जो विकास ये रहेगा। और ये तीसों तीस के तीस क्वेश्चन के आंसर की दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, साथ ही साथ अपना मिलान भी कर लीजिएगा। तो तीस के तीस क्वेश्चन के आंसर की आपके साथ के साथ नीचे दी हुई है। ये आपका प्रैक्टिस सेट था दोस्तों, इसको एक दो बार और आप देख लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।